नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। शास्त्रों में किसी की मृत्यु के बाद उसके श्राद्ध, तर्पण और पिंड दान के कुछ नियम बताए गए हैं। ये सभी काम करने के अधिकार मृतक के संतान को दिए गए हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से मृतक की आत्मा को शांति मिलती है। लेकिन जिनके कोई संतान ही नहीं है, ऐसे लोगों के लिए क्या नियम है? उनके पिंडदान और श्राद्ध करने का अधिकार किसे प्राप्त है? आइए जानते हैं इसके बारे में क्या कहता है गरुड़ पुराण। गरुड़ पुराण में संतान न होने पर श्राद्ध, तर्पण और पिंडदान आदि का अधिकार परिवार के अन्य सदस्यों को दिया गया है। किसी की मृत्यु के बाद यदि उसका पुत्र नहीं है तो पत्नी अपने पति के निमित्त श्राद्ध और पिंडदान कर सकती है। पत्नी के ना होने पर सगे भाई को श्राद्ध करने का अधिकार दिया गया है। अगर सगे भाइयों में से किसी का पुत्र है तो वो भी श्राद्ध कर सकता है। उसके द्वारा किया गया श्राद्ध और पिंडदान अपने पुत्र के समान ही फलदायी माना जाता है। इसके अलावा परिवार में पुत्र न होने पर दामाद और नाती को भी श्राद्ध करने का अधिकार दिया गया है। इसके अलावा पत्नी का श्राद्ध को पति तभी कर सकता है जब उसका कोई पुत्र ना हो। यदि किसी संतान को गोद लिया है तो उसको भी श्राद्ध, पिंडदान और तर्पण का अधिकारी माना गया है। पितरों के निमित्त तर्पण करने के कुछ नियमों का भी गरुड़ पुराण में उल्लेख किया गया है, जैसे पितृपक्ष में हर दिन स्नान करने के बाद दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके और जल में ही काला तिल डालकर ही तर्पण करना चाहिए। इसके अलावा अंगूठे से ही पिंड पर जलांजलि समर्पित करनी चाहिए और बच्चों और सन्यासियों के लिए पिंडदान नहीं किया जाता। श्राद्ध के दिन ब्राह्मण को भोजन हमेशा पत्ते या थाली में खिलाना चाहिए। ब्राह्मण को खाना खिलाने से पहले गाय, कुत्ते, कौवे, देवता और चींटी के नाम से भोजन निकालें। जाहिर है जिनकी संतान नहीं होती उन्हें पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध करने में काफी समस्याएं आती हैं। ऐसे में इन उपायों से भी आप पूर्वजों को खुश कर सकते हैं। खैर, इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।